दोस्तों, राहुल द्रविड़ ने घोषित करी पहले वनडे के लिए टीम इंडिया की प्लेइंग XI, ऋषभ पंत सहित तीन दिग्गज खिलाड़ी हुए बाहर। स्वागत है दोस्तों आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल Cricket DekhoJi में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि भारत और साउथ अफ्रीका का पहला वनडे मुकाबला कब खेला जाएगा, कितने बजे से खेला जाएगा। पहले वनडे मुकाबले के लिए कोच राहुल द्रविड़ ने टीम इंडिया की प्लेइंग XI घोषित कर दी है। ऋषभ पंत सहित कौन कौन से तीन दिग्गज खिलाड़ियों का इस पहले वनडे मुकाबले से पत्ता कट हो गया है, पूरी खबर विस्तार से आज हम आपको बताएँगे। लेकिन उससे पहले दोस्तों, अगर आप भी टीम इंडिया को सपोर्ट करते हो तो इस वीडियो को दिल से लाइक जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए दोस्तों, बिना वक्त गवाए हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, भारत और साउथ अफ्रीका के बीच एक रोमांचक वनडे सीरीज की अब से कुछ ही दिनों के बाद शुरुआत होने वाली है। भारतीय टीम में कई सारे बड़े बदलाव हमें इस सीरीज में देखने को मिलेंगे। पहली बार भारतीय वनडे टीम की कप्तानी इस सीरीज में केएल राहुल संभालते हुए दिखने वाले हैं। विराट कोहली ने इस वनडे सीरीज से ठीक पहले टेस्ट क्रिकेट की कप्तानी का इस्तीफा दे दिया है। अब विराट कोहली क्रिकेट के तीनों ही फॉर्मेट में कप्तानी करते हुए नहीं दिखेंगे। ऐसे में दोस्तों, आपके हिसाब से वनडे क्रिकेट की कप्तानी किस खिलाड़ी को सौंपनी चाहिए, साथ ही में टेस्ट क्रिकेट की भी, उसका जवाब आप हमें कमेंट करके जरूर दें। भारत और साउथ अफ्रीका के बीच हेड टू हेड आंकड़ों पर नजर डाली जाए तो अब तक दोनों ही टीमों के बीच चौरासी वनडे मुकाबले खेले गए हैं, जिसमें से छियालीस मुकाबले साउथ अफ्रीका की टीम ने जीते हैं तो वहीं पर 35 मुकाबले टीम इंडिया ने अपने नाम किए हैं। इसके अलावा साउथ अफ्रीका के मैदान पर टीम इंडिया ने अपना आखिरी वनडे सीरीज साल 2018 में खेला था। तब छह मैचों की वनडे सीरीज में टीम इंडिया ने साउथ अफ्रीका को पांच मैचों में बुरी तरह से हराया था। वहीं साउथ अफ्रीका की टीम मात्र एक मुकाबला ही जीत सकी थी। इसी के साथ टीम इंडिया ने उस सीरीज को पाँच एक से जीता था। इसके अलावा दोस्तों, भारत और साउथ अफ्रीका के बीच खेला जाने वाला यह मुकाबला पार्ल के बोलैंड पार्क स्टेडियम में खेला जाने वाला है। इस मैदान पर अब तक भारतीय टीम ने तीन वनडे मुकाबले खेले हैं, जिसमें से दो मुकाबले टीम इंडिया ने जीते हैं, एक मुकाबला टाई रहा है। ऐसे में इस मैदान पर अब तक भारतीय टीम ने एक भी वनडे मुकाबला नहीं हारा है। ऐसे में दोस्तों, टीम इंडिया के आंकड़े बेहद ही ज्यादा मजबूत नजर आते हैं। भारत और साउथ अफ्रीका के बीच इस वनडे सीरीज का आगाज और पहला मुकाबला 19 जनवरी को बुधवार के दिन खेला जाएगा, जो कि भारतीय समय अनुसार दोपहर दो बजे से शुरू होगा। यह मुकाबला पार्ल के बोलैंड पार्क स्टेडियम में खेला जाने वाला है। भारत और साउथ अफ्रीका दोनों ही टीमों के बीच हमें कांटे की टक्कर देखने को मिल सकती है।
ऐसे में दोस्तों आपके हिसाब से पहला वनडे मुकाबला क्या टीम इंडिया जीत पाएगी, उसका जवाब आप हमें comment करके जरूर दें। चलिए दोस्तों अब बात कर लेते हैं कोच राहुल द्रविड़ के मुताबिक टीम इंडिया की प्लेइंग XI क्या होने वाली है और टीम में कौन-कौन से बड़े बदलाव हुए हैं, क्या ऋषभ पंत बाहर हुए हैं, तो चलिए पूरे विस्तार से जान लेते हैं। सबसे पहले तो सलामी बल्लेबाज के तौर पर टीम इंडिया में बड़ा बदलाव होगा। ओपनर बल्लेबाज के तौर पर इस बार ऋतुराज गायकवाड़ खेलते हुए नजर आएंगे। आईपीएल 2021 में इस तूफानी बल्लेबाज ने बेहद ही गजब का प्रदर्शन दिखाया था। टूर्नामेंट में सबसे अधिक रन बनाए थे। ऋतुराज गायकवाड़ भारत की तरफ से अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में टी ट्वेंटी मुकाबले खेल चुके हैं, यानी कि दो। और दोस्तों साउथ अफ्रीका के खिलाफ खेले जाने वाले इस वनडे सीरीज में ऋतुराज गायकवाड़ वनडे क्रिकेट में अपना डेब्यू कर सकते हैं। इसके अलावा नंबर दो पर ओपनर बल्लेबाज के रूप में कप्तान के एल राहुल खेलते हुए नजर आएंगे, जो कि इस वनडे सीरीज में टीम इंडिया की कप्तानी संभालने वाले हैं। मौजूदा समय में के एल राहुल काफी शानदार फॉर्म में चल रहे हैं। एक के बाद एक कई सीरीज में के एल राहुल अपना लाजवाब प्रदर्शन दिखा चुके हैं। हाल ही में के एल राहुल ने साउथ अफ्रीका के खिलाफ खेले गए टेस्ट सीरीज में भारत की तरफ से सबसे अधिक रन बनाए थे। अब इस वनडे सीरीज में इनसे अच्छे प्रदर्शन की उम्मीद हो जाएगी। इसके अलावा नंबर तीन पर आप सभी को लाजवाब बल्लेबाज विराट कोहली खेलते हुए नजर आ सकते हैं। हाल ही में पंद्रह जनवरी को विराट कोहली ने टेस्ट क्रिकेट की कप्तानी को अलविदा कह दिया है। जी हां दोस्तों, आपने खबरों में तो यह देखा होगा, टेस्ट क्रिकेट की कप्तानी से इस्तीफा दे दिया है। हालांकि इसके बावजूद भी विराट कोहली क्रिकेट के तीनों ही फॉर्मेट में बतौर बल्लेबाज खेलते हुए नजर आ सकते हैं। मौजूदा वनडे सीरीज के पहले मुकाबले में विराट कोहली अपना बेहतरीन प्रदर्शन दिखाना चाहेंगे। इसके अलावा सूर्य कुमार यादव को भी मौका मिल सकता है। पिछले कुछ समय से सूर्य कुमार यादव ने भारत की तरफ से काफी अच्छा प्रदर्शन किया है, इसी वजह से इन्हें लगातार टीम इंडिया में मौके मिल रहे हैं। भारत की तरफ से अब तक सूर्य कुमार यादव ने तीन वनडे मुकाबले खेले हैं, उनके बल्ले से एक सौ चौबीस रन निकले हैं। अब साउथ अफ्रीका के खिलाफ खेले जाने वाले वनडे सीरीज में भी सूर्य कुमार यादव अपना जलवा बिखेरते हुए नजर आएंगे। नंबर पांच पर युवा बल्लेबाज श्रेयस अय्यर खेलते हुए नजर आ सकते हैं। हाल ही में न्यूजीलैंड के खिलाफ खेले गए टेस्ट सीरीज में और टी ट्वेंटी सीरीज में श्रेयस अय्यर का प्रदर्शन लाजवाब रहा था। जहां टेस्ट सीरीज में श्रेयस अय्यर ने बेहतरीन प्रदर्शन किया था, लेकिन टी ट्वेंटी सीरीज में श्रेयस अय्यर तीन मैचों में दो इनिंग्स में मात्र तीस रन ही बना सके थे। ऐसे में अब साउथ अफ्रीका के खिलाफ वनडे सीरीज में इनसे अच्छे प्रदर्शन की उम्मीद होगी। इसके अलावा आप सभी को विकेटकीपर बल्लेबाज के तौर पर ईशान किशन खेलते हुए नजर आ सकते हैं। पहले वनडे मुकाबले के लिए ऋषभ पंत को बाहर किया जा सकता है, इनकी जगह ताबड़तोड़ और विस्फोटक बल्लेबाज ईशान किशन को मौका दिया जा सकता है। ईशान किशन एक युवा बल्लेबाज हैं और हिटर बल्लेबाज के रूप में भी जाने जाते हैं। ताबड़तोड़ बल्लेबाजी कर पहले वनडे मुकाबले में वह अपना सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन दिखाना चाहेंगे। इसके अलावा नंबर सात पर ऑलराउंडर वेंकटेश अय्यर खेलते हुए नजर आ सकते हैं। हाल ही में वेंकटेश अय्यर ने भारत की तरफ से टी क्रिकेट में डेब्यू किया था, जहां न्यूजीलैंड के खिलाफ खेले गए तीन मैचों की टी सीरीज में वेंकटेश अय्यर ने 36 रन बनाए थे। इसके अलावा एक विकेट भी हासिल किया था। अब साउथ अफ्रीका के खिलाफ खेले जाने वाले वनडे सीरीज में इनसे अच्छे प्रदर्शन की उम्मीद की जाएगी। इसके अलावा इनका वनडे क्रिकेट में डेब्यू भी देखने को मिलेगा। नंबर आठ पर युजवेंद्र चहल खेलते हुए नजर आ सकते हैं। साल 2018 में साउथ अफ्रीका के खिलाफ खेले गए छह मैचों की वनडे सीरीज में युजवेंद्र चहल की गेंदबाजी शानदार रही थी। युजवेंद्र चहल ने 16 विकेट हासिल किए थे। हालांकि दोस्तों, मौजूदा समय में युजवेंद्र चहल कुछ खास फॉर्म में मौजूद नहीं है। इसके अलावा नंबर नौ पर तेज गेंदबाज जसप्रीत बुमराह खेलते हुए नजर आ सकते हैं, जो कि इस वनडे सीरीज में भारतीय टीम में उपकप्तान की भूमिका निभाने वाले हैं। हाल ही में जसप्रीत बुमराह ने साउथ अफ्रीका के खिलाफ खेले गए तीन मैचों की टेस्ट सीरीज में बारह विकेट हासिल किए थे। अब वनडे सीरीज में जसप्रीत बुमराह गेंदबाजी के साथ साथ उपकप्तान के रूप में टीम इंडिया को बेहतरीन तरीके से गाइड कर सकते हैं। इसके अलावा नंबर दस पर शार्दुल ठाकुर को मौका मिल सकता है। हाल ही में शार्दुल ठाकुर ने साउथ अफ्रीका के खिलाफ खेले गए टेस्ट सीरीज में काफी अच्छी गेंदबाजी की थी। तीन मैचों में बारह विकेट हासिल किए थे। इसके साथ साथ शार्दुल ठाकुर ने बल्लेबाजी में भी भरपूर योगदान दिया था। तो वहीं पर इसके बाद नंबर ग्यारह पर तेज गेंदबाज दीपक चहर खेलते हुए नजर आ सकते हैं। अब तक दीपक चहर भारत की तरफ से पांच वनडे मुकाबले खेल चुके हैं, जहां इन्होंने छह विकेट हासिल किए हैं। इसके साथ साथ बल्लेबाजी में भी दीपक चहर ने पांच मैचों में चौरासी रन बनाए हैं। यानी कि दोस्तों, दीपक चहर और शार्दुल ठाकुर की जोड़ी तेज गेंदबाजी के साथ साथ बल्लेबाजी में भी भरपूर योगदान दे सकती है। दोस्तों, कुछ इस तरह से टीम इंडिया की प्लेइंग XI होने वाली है। दोस्तों, ऐसे में आपको क्या लगता है, टीम इंडिया का पहला वनडे मुकाबला जीत पाएगी? उसका जवाब आप हमें comment करके जरूर दें। इस वीडियो को एक लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।